हमारा और जैसा कि मैंने आप लोगों से पहले जी कहा था कि RBI के सर्कुलर्स रिलेटेड, RBI गैडलाइन से रिलेटेड या फिर RBI के जो नोटिस आती हैं इनसे रिलेटेड आप लोगों को वीडियो जो हैं टाइमली प्रवाइड किये जाएंगे ठीक है तो आज से हम लोग वही सारी सीरीज यहां पर स्टार्ट कर रहे हैं RBI कहता है नाम से सीरीज यहां पर स्टार्ट की जा रही है आसे जहां पर हम लोग इस सीरीज में RBI के जो भी सर्कुलर्स होंगे जो भी नोटिस होगी जो भी गैडलाइन्स होगी कि इसको proper deep में जाकर in-depth सारी चीज़ों को हम लोग पढ़ेंगे जो कि किसी भी banking exam के लिए बहुती ज्यादा महत्पुन होता scale 2 वालों के लिए तो खास तोर से ठीके ना तिया सीरीज यहां पर हम लोग यहां से start कर रहे हैं यह लगातार आप लोगों को मिलती रहेंगी और अप्रायल से हम लोग आगे इन सारी चीज़ों को continue करेंगे पहले अप्रायल का complete करेंगे फिर मई जून जुलाई इस तरी किसी चीज़ें एक process में चलती रहेंगे ठीक है तो आज हम लोग RBI के जो guidelines के बारे में बात करने जा रहे हैं उसमें अभी RBI ने हाल ही में non-banking payment firms के लिए जो है NAFT और RTGS की facilities को allow कर दिया है इनको भी यह जो non-banking payment firms होती है यह भी अब जो है NAFT और RTGS की facilities को use कर सकती है अभी तक यह facility जो है सिर्फ और सिर्फ बैंकों के द्वारा यूज की जाती थी तो इसी से related जो guidelines है जो इसके fact है इन सारी चीज़ों को हम लोग यहाँ पर जानेंगे ठीक है तो वीडियो को आप लोगों को last तक देखना है कहीं पर कोई doubt होता तो आप लोग comment करकर पूंच स आ रहे हैं कि अभी RBI ने जो है वो non banking payment firms के लिए जो है इनके लिए भी RTGS और NEFT की facilities को allow कर दिया है दूसरा हम लोग जो पढ़ेंगे दूसरा यह हो जाएगा कि RBI ने भी हाल ही में payment bank के लिए जो deposit limit है उसको दुमना कर दिया है कितना कर दिया है क्या कर दिया गया इसको आने NFT facilities to non banking payment firms ठीक तो RBI ने अभी हाल ही में NFT और RTGS जैसी centralized payment systems facilities की membership को extend किया है ठीक है non bank payment system operators को भी include किया गया है इसमे ठीक है NFT और RTGS की maximum minimum limit अगरा क्या होती है अगर आप लोगों को पता है तो comment कर कर बताओ ठीक है और इन सारी चीजों पो थोड़ा और आसान फासा में समझते हैं ठीक है तो screen पर जो लिखा है अगर आप लोग इसका screen sort अगरा लेना चाहा है तो ले सकते हैं वाकि में चीजों को और अच्छे तरीकी celebrate कर रहा हूं ठीक है अभी तक जो NFT और RTGS facility होती थी वो केवल और केवल बैंकों के द्वारा ही यूज की जाती थी ठीक ना केवल बैंक ही इसे यूज कर सकते थे लेकिन अभी RBI ने अपनी एक नई guideline जारी की और उस नई guideline के जारी हो जाने के बाद मेंसे अब जो non banking payment firm है non banking payment firms जो भी होंगी यह RTGS और NFT facilities को भी यूज कर सकेंगे यहां पर यह कुछ terms है इनके full form लिखे गए हैं आगे अभी आप लोगों को मैं बताऊंगा तो यहां पर यह इनका यूज होगा इसलिए मैंने पहले से ही लिख लिया है CPS का मतलब हो जाएगा centralized payment system PPI इसका मतलब हो जाएगा prepaid payment instruments और trades का मतलब हो जाएगा trade receivable discounting system यह सारे full form अगर आप लोगों को पता होनी चाहिए कई बार यहां से भी question बन शकते हैं यहां पर इस तरीके से भी पूछ लिया जाएगा कि in trades what does D stands for is का मतलब हो जाएगा तो आप लोगों को discounting इसका मतलब इसके अनुसार अब prepaid payment instruments जिसको कि मलोग PPIS बोलते हैं ठीक है prepaid payment instrument issuer white level ATM operators ठीक है trade receivable discounting platforms जो की RBI के द्वारा regulate किये जाते हैं यह सभी NEFT और RTGS facility को यूज़ कर सकते हैं white level ATM क्या होता है यह आप लोगों को बताना है ठीक है white level ATM क्या होता है यह आप लोगों को पता होगा वैसे तो नहीं पता है तो पता करो comment करकर बता हो पता है तब आप लोगों comment करकर बताओ ठीक तो आप इस नई guidelines के आजाने के बाद में prepaid payment instruments issuers white label ATM operators trade receivable discounting platforms जो की RBI के द्वारा regulate किये जाते हैं यह सभी NEFT और RTGS की facility को यूज कर सकते हैं अब RTGS होगा तो आपको पता होगा यह तो मैंने पहले ही बता दिया थे का RTS का full form क्या होता है इसकी maximum minimum limit क्या होती है सब आप लोगों को comment करकर बताना है ठीक ना और RBI governor सक्तिकांत दास ने अपने statement में यह भी कहा था कि इस facility के सुरू हो जाने के बाद में settlement risk को कम किया जा सकेगा और साथी साथ में digital financial services को भी बढ़ावा ही मिलेगा ठीक ना तो यह सारी चीज़ें होगे इस से related बस इसमें इस से ज्यादा और कुछ नहीं पढ़ना ठीक ना RBI allows RTGS and EFT facilities to non banking payments funds non banking payments funds क्या होती है यह आप लोगों को पता होगा ठीक है तो इस तरीके से यह सारी चीज़ें इस से related होगे फुल फॉर्म होगर आप लोगों पता होगा ने एक रटी जीए का जो फुल फॉर्म है comment में आप लोग इनके लिमेट होगा यह सब सारी चीज़ें RBI ठीक है RBI ने अभी हाल ही में payment bank के maximum end of day balance को double करके दो लाग कर दिया ठीक ना On the 7th of April 2021, RBI increased the existing limit end of day balance per customer of permanent payment bank from rupees 1 lakhs to 2 lakhs to support MSMEs and organized entities and other small businesses On November 17, 2014, RBI fixed the maximum end of day balance per customer for payment banks is rupees 1 lakhs ठीक ना तो समझो भी आप लोग यहां पर RBI ने अभी हाल ही में payment bank के maximum end of day balance को double करके 2 lakhs कर दिया है ठीक है ना यह भी पूछा जा सकता है कि कितने गुना किया गया तो पता होना चाहिए कि double किया गया ना इसा ना है कि 3 गुना 4 गुना इस तरीके से कुछने तो आप लोग समझी न पाएं और 27 November 2014 में 2014 की बात हो रहे 27 November 2014 में RBI ने जह है maximum end of day balance जो है per customer payment bank के लिए एक लाख रुपए fix किया था अब उसके बाद अभी 20 में जाकर इसको double कर दिया गया है इसको कितना कर दिया गया है दो लाख रुपए कर दिया गया ठीक है यहां पर एक term यूज हो रहा है end of the day balance क्या मतलब होता है यह आप लोगों को दिमाग में आना चाहिए था हलाकि बहुत सारे रोगों को पता होगा जिनको नहीं पता है उनके लिए मैं बता रहा हूं कि किसी भी account holders के द्वारा दिन के end तक जम्मा की गई रासी मतलब कि payment bank के customers एक दिन में दो लाक रुपए तक deposit कर सकेंगे ठीक ना यहां पर जो लिमिट लगाए गई दो लाक रुपए कितना कर दिया है दो लाक रुपए यह चीजे भी लोगों को जानने थी ठीक मतलब कि payment bank के customers एक दिन में दो लाक रुपए तक जो है वो deposit कर सकते हैं ठीक है पहले यह लिमिट जो है दो एक लाक रुपए तक की थी दोजार चौदा में यह fix किया गया था और MSM और दूसरे चोटे विजनेस को सपोर्ट करने के लिए यह लिमिट जो है बढ़ा दी गई है इसको बढ़ा कर एक लाक से तो लाक कर दिया गया है ठीक है payment bank deposit और withdrawal facility प्रवाइड करती है ठीक है चीजें यहां से भी बन सकती है कि payment क्या payment bank loan प्रवाइड करती है तो ऐसे case में अप्रूप क निकाल सकते है ठीक ना लेकिन लेंडिंग सर्विसेज इसके द्वारा प्रवाइड नहीं की जा सकती लेंडिंग सर्विश्न उधार देन לא सर्विश्न आप्रर नहीं की जाती fino जैसे कि credit card Loan ये सब जो है payment bank के द्वारा नहीं होता पेमेंट बैंक सिर्फ और सिर्फ जो है बिड्रॉल कर सकती है, deposit facility प्रवाइड कर सकती है, ATM कार्ट दे सकती है, net banking की facility प्रवाइड कर सकती है, mobile banking की facility प्रवाइड कर सकती है, ठीक है, यह सारे काम होते हैं, ATM बैंक के, और साथी साथ में, non-risk financial products जैसे की mutual funds और insurance भी, जो है, payment bank के द्वाइड के द्वारा दिये जा सकते हैं, ऐसा नहीं है कि payment bank जोगी, उस्तिर्फ deposit प्रवाइड करेगी, net banking, ATM card, mobile banking ही प्रवाइड करेगी, इसके साथ साथ में non-risk financial services जिसमें risk नहीं होता है, जिसमें risk कम होता है, ठीक ना, non-risk financial product जैसे की mutual fund, ठीक है, mutual fund हो जाएगा, insurance हो ज एक चीजहां पर हम लोग जानते हैं कि payment bank के लिए minimum capital requirement कितनी होती है, payment bank के लिए minimum capital requirement जो होती है, वो 100 करोन रुपए की होती है, ठीक ना, payment bank के लिए minimum capital requirement 100 करोन रुपेस की होती है, तो यहां पर यह चीजह हम लोगों नहीं जाने, end of the day balance का मतलब क्या होता है, limit of funds that the account holders can keep until the end of credit, यह मैंने बताया यह था आप लोगों को, तो maximum possible चीजह यहां पर आप लोगों को बताई जा चुकी है, payment bank के अस्था आपना कौन से कमेटी के recommendation के साथ के बाद हुई थी, यह आप लोगों को पता होगा, पिछले वीडियो में मैंने पूंचा था और सिर्फ और सिर्फ एक किसी ने answer दिया था और सही answer था, अप लोग यह बताओ, और दूसरी चीज़ी है कि इंडिया की पहली payment bank कौन थी, कौन सी bank को RBI के दवारा पहली payment bank का license मिला थी, नावर आसान बासा में में question को बता रिता हूँ, कि भारत की पहली payment bank कौन थी, यह static कभी question बन सकता है, तो यह लोग बताओ, और उसका headquarter कहां पर यह बताओ, RBI के चार और deputy governor के नाम पता होने चाहिए, आप लोगों को, ठीक है, RBI के board of directors में कितने कितने लोग उतने center से कैसे कितने लोग को point किया जाती ही, यह सारी चीज़ी आप लोगों को पता होनी चाहिए, इसमें कोई मितलब कोई अभी भी confusion नहीं होना चाहिए, ठीक, तो अभी हम लोगों ने 2 circular RBI के बारे में हम पर discuss किया, RBI के तो जारी किये, 2 circular discuss किया, ठीक है, यह अभी हम लोगों ने discuss किया payment bank deposit limit को जो बढ़ा कर दो ना कर दिया गया है, एक लाग से दो लाग कर दिया गया है, ठीक है, तो आज हम ल मार्च के पर इंगफ करेंगे, ठीक, तो उम्मेद करता हूं कि चीज़ें आप लोगों को समझ में आएं होगी, कहीं पर कोई दिक्तत नहीं होगी, इन सारी चीज़ें का आप लोग लिखते हुए में चलना, यहां पर कुछ बहुत जादा बताने लायक था नहीं, एक नॉ और इसके लागों कुछ बाकी था नहीं है, तो maximum possible चीज़ें इससे related दो थी आप लोगों को बता दी गए हैं, ठीक ना, सक्ति कांत दास, RBI की कौन सी गवर्नर, यह भी question क्मेंट करकर बताओ, ठीक है, payment bank के बारे में मैंने बता ही दिया है, पहली payment bank कौन सी है यह आप लोग पर comment करकर बताओ, ठीक, तो बस आज का वीडियो यहीं पर wind up करेंगे, मिलते हैं अपने early वीडियो में, जहां पर हम लोग जो है, कुछ और circular's के बारे में discussion करेंगे, चलिए, thank you